Ex Bigg Boss contestant Sana Khan ने कहा हिमांशी को मौका परस्त। हिमांशी के घर में दाखिल होने पर सना ने उठाए सवालिया निशान। Ex Bigg Boss contestant Saba Khan ने भी हिमांशी को कहा मतलबी। क्या वाकई हिमांशी आसिम को सपोर्ट करने के बजाय अपनी टूटी मंगनी की सफाई देने आई है? क्या हिमांशी के आने से आसिम का गेम हो रहा है वीक? बिग बॉस हाउस में जब से कंटेस्टेंट्स के कनेक्शन आए हैं, शो को नया एंगल मिला है। Himanshi Khurana Asim Riaz का कनेक्शन बनकर आई है। शो में आसिम हिमांशी की लव स्टोरी देखने को मिल रही है। आसिम ने नेशनल टीवी पर हिमांशी को शादी के लिए प्रपोज किया और I love you बोला। इन सब के बीच हिमांशी जिस तरह आसिम को अपनी फीलिंग्स नहीं बता रही है, इससे साबित होता है कि हिमांशी इस रिश्ते को लेकर कोई भी जल्दबाजी नहीं करना चाहती। बीते एपिसोड में हिमांशी ने बताया कि उन्हें आसिम का प्रपोजल फिल्मी लगा। हिमांशी का ये behaviour ex contestant Sana Khan को पसंद नहीं आ रहा है। उनका मानना है कि वो आसिम को बेवकूफ बना रही है। sana khan ने ट्वीट कर लिखा, हिमांशी जो भी रश्मि से बात कर रही है वो बेवकूफाना है। वो आसिम का गेम और उनकी इमेज बर्बाद कर रही है, क्योंकि हिमांशी की बातें लोगों और वोट्स को कंफ्यूज कर सकती है। अगर ऐसा था तो उन्हें घर में नहीं आना था। दूसरे ट्वीट में सना ने लिखा, हिमांशी शो में अपना मैटर क्लियर करने आई है और वो आसिम को बेवकूफ दिखाना चाहती है। वो आसिम के वोट्स को खतरे में डाल रही है। जब से हिमांशी शो में आई है, अपने एक्स और उसके पेरेंट्स के बारे में ही बात कर रही है, लेकिन आसिम के बारे में कुछ नहीं कह रही। सना ने आसिम के भाई उमर रियाज के हिमांशी की बजाय बिग बॉस में जाने की बात की। एक्ट्रेस ने लिखा, काश हिमांशी की जगह उमर घर में जाते, वो आसिम और उनके गेम को और स्ट्रॉन्ग करते। वही एक और ex Bigg Boss contestant Saba Khan ने भी हिमांशी पर निशाना साधते हुए ट्वीट किया। सबा ने लिखा, She is just clearing everything for herself and in a way spoiling Asim's image. Twitter पे इतना प्यार और घर के अंदर अत्याचार। कम ऑन यार, डोंट बी सो सेल्फिश। तो आपको क्या लगता है, हिमांशी आसिम का इस्तेमाल कर रही है या वाकई दोनों के बीच में है सच्चा प्यार? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। बिग बॉस से जुड़ी सारी ताज़ा तरीन खबरों के लिए देखते रहे tellymasala.